गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़गड़ काढ़ है खोट, अंतर हाथ सहाय के बाहर मारे चोट। वो गुरु एक एक बुराइयों को चुन चुन के निकालता है, अंदर हाथ प्यार का रखता है पर ऊपर से अनुशासन की ठोक लगाता रहता है। मेरा शिष्य कब उस सांचे की तरह से, उस मटके की तरह से परिपूर्ण हो सकेगा जिसमें समग्र चिंतन भरा जा सकता हो। एक बार ऋषि अश्वलायन को ये अपने पर बहुत मान था कि उनके पढ़ाए विद्यार्थी उस प्रांत के बड़े बड़े पदों पर मौजूद हैं, कोई मंत्री है, कोई महामंत्री है, कोई सेनापति है। पर एक दिन उन्होंने सुना कि उनका एक शिष्य देवव्रत दस्यु हो गया है, डकैत हो गया है। उनका मन पीड़ा से भर गया। उन्होंने सोचा अपने शिष्य का उद्धार कैसे किया जाए, फिर से कैसे उस सही रास्ते पर लाया जाए। ऋषि अश्वलायन चल दिए। लोगों ने मना किया कि अश्वलायन जी ये रास्ता इतना खतरनाक है, वो किसी की सुनने वाला नहीं है। लोगों ने बहुत समझाया, लेकिन अब उसके हाथ में केवल मारकाट लूटपाट यही रास्ता बचा है। अश्वलायन ऋषि माने नहीं, चलते चले गए। रात के अंधेरे में चलते जा रहे थे, पानी बरस रहा था। जब वो देवव्रत के डेरे के पास पहुँचे, देवव्रत ने देखा कोई आकृति चली आ रही है। उन्होंने आवाज़ दी, जो भी कोई हो वहीं रुक जाओ। ऋषि रुके नहीं, फिर आगे चले। फिर उसने कहा जो भी कोई है वहीं रुक जाओ, अन्यथा वार हो जाएगा। फिर भी ऋषि रुके नहीं, आगे चलते चले गए। तीसरी बार जैसे ही उसने कहा रुक जाओ अन्यथा अनर्थ हो जाएगा, और कहकर अपनी तलवार ऋषि कंधे पर दे मारी। ऋषि के कंधे पर दे मारी, खून का फारा छूटा। तभी बिजली कड़की। देवव्रत ने देखा कि ऋषि अश्वलायन सामने है। वो कहने लगे, गुरुवर आपने बताया क्यों नहीं कि आप मेरे पास आ रहे हैं? वो कहने लगे, बेटा हो सकता है मेरे ही शिक्षण में कोई कमी रही हो, तभी मेरा शिष्य रास्ता भटक गया है, इसका दंड तो मुझे भुगतना ही था। देवव्रत की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने वो रास्ता छोड़ दिया और अश्वलायन जी के प्रिय शिष्य बनकर उनके ashram व्यवस्था को संभालने में उनकी मदद की। गुरु अपने बच्चे को हर अनीति के रास्ते से बचाने में आगे बढ़ता हुआ चला जाता है। आज का पर्व व्यास पूर्णिमा के नाम से कहा जाता है।
आज के दिन व्यास जी का जन्म हुआ। जन्म के साथ साथ एक जो इतिहास के पन्नों में पहली बार हुआ, वो उन्होंने संचित ज्ञान का संकलन और संपादन इस तरह से किया कि उनको लेखन के लिए व्यास जी की ज़रूरत पड़ी। उसका लेखन व्यास जी ने किया। इतने साहित्य का जब वेद समझ में नहीं आए तो पुराण, महाभारत, ब्रह्मसूत्र, श्रीमद् भागवत, ये सब लिखने के बाद वो जो विराट रूप था वो आज के दिन पैदा हुआ था। व्यास उसको कहा जाता है जो स्वयं सच्चरित्र हो, अपनी वाणी, अपनी लेखनी और अपने आचरण से लोगों की दिशा धारा बदलने की सामर्थ्य रखता हो, उसको व्यास की संज्ञा दे दी जाती है। उसको गुरु का स्थान भी दिया जाता है। जब शिष्य गुरु की सामर्थ्य और शिष्य की श्रद्धा दोनों मिलती हैं तब तो अद्भुत परिणाम लेके आती हैं।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को Subscribe करें एवं Bell आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।